आजमगढ़ की ग्यारहवीं की छात्रा shreya tiwari case में सपा नेता ने CM Yogi adityanath से न्याय की गुहार लगाई है। इसके लिए सपा नेता ने बाकायदा खून से एक पत्र लिखकर CM Yogi से मांग की कि प्रदेश में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात कही जाती है तो बेटी श्रेया को इंसाफ मिलना ही चाहिए। बता दें कि आजमगढ़ के हरवंशपुर के चिल्ड्रंस गर्ल कॉलेज की छात्रा shreya tiwari ने स्कूल की तीसरी मंजिल से कूदकर जान दे दी थी। इसमें प्रिंसिपल और क्लास टीचर पर मेंटल टॉर्चर करने के आरोप लगाए गए थे और श्रेया के माता-पिता ने पुलिस में शिकायत भी दर्ज कराई थी। मगर जिस तरह से रातों रात प्रिंसिपल और टीचर को रिहा किया गया, साथ ही इस मामले की पूरी जांच आजमगढ़ से हटाकर मऊ के एसएसपी को सौंप दी गई, इससे लोगों में भारी आक्रोश है।
जिला प्रशासन जब न्याय दिलाने के मूड में जब आया तो जांच अधिकारी बदलकर आईजी साहब ने मऊ ज-, जिले के एएसपी को जांच दे दिया। अब जब जांच यहाँ की जब बदलनी शुरू हो गई, जांच में उसको निर्दोष साबित किया जा रहा है, तब मुझको लगा है कि अब जो है जिले के प्रशासन पर आईजी और उच्च अधिकारियों का जो दबाव लगातार बना हुआ है, जिससे मुझको लग रहा है कि न्याय नहीं मिलेगा तो मरता तो क्या नहीं करता। मैं shreya tiwari के इंसाफ के लिए माननीय योगी आदित्यनाथ महाराज जी को अपने खून के कतरे से, लहू के कतरे से मैं एक एक शब्द जो लिख रहा हूं और लिखकर मैं महाराज जी को यहां से पोस्ट ऑफिस के माध्यम से उनको पोस्ट भी करूंगा कि महाराज जी एकमात्र आप जो है उस गरीब बेटी के आप सहारा हैं, उस परिवार पीड़ित के सहारा हैं, क्योंकि आपने कहा था कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, महिला सशक्तिकरण पे आपकी पहली नजर रहती है। और साथ ही साथ प्रदेश में जो प्रबंधक प्राइवेट स्कूल चला रहे हैं, औने पौने दाम पर बच्चों से धन उगाही कर रहे हैं, इनके खिलाफ भी मैं जरूर चाहूंगा कि शिक्षा माफियाओं के खिलाफ माननीय योगी आदित्यनाथ जी आपसे मैं अनुरोध करूंगा, करबद्ध प्रार्थना करता हूं कि आप शिक्षा माफियाओं के खिलाफ आप जो है नकेल कसने का काम करिए, इनके खिलाफ विरुद्ध कार्रवाई करिए। आठ तक की मान्यता लेते हैं, इंटर तक स्कूल चलाते हैं और मान्यता किसी और जमीन पे लेते हैं गाटा संख्या पे, और स्कूल इनका कहीं और चल रहा है। पूरे प्रदेश में स्कूल के जो संचालक हैं, इन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के खिलाफ महाराज जी जागो। अब बहन बेटियों के इंसाफ के लिए मैंने आज अपना खून निकाला है और अपने खून का एक एक कतरा श्रेया तेरे नाम है, इसलिए कि अभी भी तुम्हें जानने वाले, तुम्हें पहचानने वाले आज भी वो भाई जिंदा है। मैं अनमैरिड महाराज जी, मैं आपके श्रेणी में आता हूँ, मैं भी अनमैरिड हूँ, शाकाहारी हूँ, और अपने जीवन की जो भी क्षण मेरा है, मैं गरीब किसान मजलूम की लड़ाई लड़ता हूं, लेकिन मुझे विश्वास है मुख्यमंत्री जी आप उस गरीब लाचार बेबस को इंसाफ देंगे। अब मेरा पोस्ट जो है मैं आपको आ, कर रहा हूं, आपके कार्यालय को मैं भेज रहा हूं। मैं जरूर, मुझे विश्वास है और आशा और उम्मीद भरी निगाहों से या विश्वास के साथ महाराज जी मैं आपको ये पत्र अपने खून से लिख रहा हूं कि जो है कल के इतिहास में जब नाम पढ़ा जाए तो महाराज जी आपका भी नाम पढ़ा जाए कि आजमगढ़ में shreya tiwari को जब स्कूल के माफियाओं के साथ जब उसको डोमिनेट किया गया, उसको टॉर्चर किया गया, उसको लज्जित किया गया, स्कूल के कैंपस में बर्बरता की गई और उसके बाद उस मामले को दबाने के लिए पूरे प्रदेश में स्कूल के माफियाओं ने जो बंद करने का काम किया है आज तारीख को, ये गरीब मजलूम की आवाज दबाने के लिए एक एकजुट होने का जो काम किया है, मैं जरूर कहूंगा कि मेरे खून खून का एक एक कतरा, ये लहू, ये shreya tiwari के लिए है। और जब तक मैं इंसाफ दिला नहीं लूंगा, आजाद भारत में आजाद नेता आजमगढ़ से चुप बैठने वाला नहीं है। इसी आशा और विश्वास के साथ बाबा आपके दरबार में वो गरीब बेची पीड़ित परिवार का मैं जो है व्यथा लेके आपके दरबार में हाजिर हूं। अब मैं पोस्ट कर रहा हूं, मेरे पत्र का जवाब इंसाफ के साथ दीजिएगा। इसके लिए पत्रकार साथियों बहुत बहुत।